वेलकम बैक फ्रेंड्स, ये हमारी video number 41 class twelfth computer science with Python series के लिए, और हम डिस्कस कर रहे थे चैप्टर नंबर 7 ComputerNetworks को। और इस चैप्टर की प्रीवियस वीडियोस में हमने कुछ टर्म्स यहाँ पर डिस्कस किए थे ComputerNetworks के लिए, और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे नेटवर्क प्रोटोकॉल्स को। तो स्टार्ट करते हैं। इस वीडियो के लिए हमारा टॉपिक है नेटवर्क प्रोटोकॉल्स। तो सबसे पहले प्रोटोकॉल होता क्या है? देखिए, प्रोटोकॉल बोला जाता है set of rules and regulations को, जिनकी मदद से हम किसी भी नेटवर्क के ऊपर कम्युनिकेट करते हैं या डेटा को सेंड करते हैं। ये सिंपली आपके कुछ सेट ऑफ रूल्स होते हैं जिनकी जो आपको बताते हैं कि आपका कोई भी डेटा है वो किस तरीके से सेंड होगा या वो कितने पैकेट्स में डिवाइड होगा और उस डेटा को हम ब्राउज़र में किस तरीके से डिस्प्ले करेंगे। तो जितने भी यहाँ पे रूल्स हैं, इन सभी रूल्स को इनकी या इनके सेट को हम सिंपली प्रोटोकॉल्स कहते हैं। तो सिंपल से इसकी डेफिनेशन है, a protocol is a set of rules that governs the communication between computers on a network. यानी कि एक नेटवर्क के अंदर आपके कंप्यूटर्स आपस में किस तरीके से कम्युनिकेट करेंगे, तो उनके लिए जो रूल्स हैं उन्हीं को हम प्रोटोकॉल या सिंपली नेटवर्क प्रोटोकॉल कहते हैं। और इसमें सबसे पहले हमारा जो प्रोटोकॉल है वो एच टी टी पी यानी कि हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अब देखिए, इसके नाम में ही पूरा का पूरा छुपा हुआ है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब के अंदर या डब्ल्यू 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 के अंदर आपका जो हाइपर टेक्स्ट है यानी कि इंटरनेट के ऊपर जितना भी डेटा है जो कि वेब पेज, जो कि वेब पेजेस के फॉर्म में है, एंड then जब उनको हम उनको कंबाइन करते हैं तो उसको एक वेबसाइट कहा जाता है। तो जितना भी डेटा है, ये डेटा आपका किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है या किस तरीके से हम इसको इसके लिए रिक्वेस्ट करेंगे। देखिए, एच टी टी पी जो होती है ये एक रिक्वेस्ट होती है सर्वर को कि हम किसी डेटा को वहाँ से लाना चाह रहे हैं। तो यहाँ पे डेटा किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है, इसके लिए जितने भी रूल्स हैं इसी इन्हीं रूल्स के सेट को हम एच टी टी पी कहते हैं, हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल कहते हैं। हाइपर टेक्स्ट आपका कुछ भी हो सकता है, जितना भी टेक्स्ट आपका वेबसाइट, वेबसाइट पे होता है वो टेक्स्ट फॉर्म में हो सकता है, ऑडियो वीडियो हो सकता है या ग्राफिक्स या इमेजेस हो सकती हैं। तो ये सब आपका किस तरीके से ट्रांसफ़र होगा, इसके लिए जो हमारे रूल्स हैं वो सिंपली एच टी टी पी हैं या हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल्स हैं। तो सिंपल सा है, H T T P is a set of rules for transferring hyper text, that is जो आपका टेक्स्ट हो सकता है, ऑडियो वीडियो या ग्राफिक्स हो सकता है on world wide web. H T T P defines how messages are formatted and transmitted and what actions web servers and browsers should take in response to various command. यानी कि जितनी भी कमांड हम देते हैं, मान लीजिए हमने रिक्वेस्ट करी, ये कमांड है, तो ये किस तरीके से आपका जो सर्वर है वो किस तरीके से रिस्पॉन्ड करेगा, कैसे वहाँ से किस फॉर्मेट में आपका डेटा आएगा एंड then आपके ब्राउजर में किस तरीके से डिस्प्ले होगा। तो ये जितने भी रूल्स एंड रेगुलेशंस हैं ये सबके सब आपके एच टी टी पी के अंदर आते हैं। इसका एक और वर्जन है, सिंपली अगर आप देखेंगे तो एक एच टी टी पी एस भी आपने देखा होगा। तो ये सिंपली आपका मोर सिक्योर रहता है। यहाँ पे इसका मतलब आपका सिक्योरिटी है। मेनली आपने जो बड़ी-बड़ी वेबसाइट्स हैं, अमेजन है, गूगल, फेसबुक है, या सिंपली आपके कोई बैंक की वेबसाइट है, तो वहाँ पे आपने देखा होगा सबसे पहले वहाँ पे एच टी टी पी एस आता है एच टी टी पी के बदले, क्योंकि ये ज़्यादा सिक्योर होता है, इसमें सिक्योरिटी सिस्टम और हमारे अच्छे होते हैं। तो आप भी देखिए, जब भी आप किसी वेबसाइट पर जाते हैं तो आपने देखना चाहिए कि मैक्सिमम टाइम अगर आपको इंटरनेट पर कोई चीज़ ब्राउज़ करनी है तो आप एच टी टी जो वेबसाइट है उनको अगर आप ज़्यादा यूज़ करते हैं तो आप ज़्यादा सिक्योर आप इंटरनेट पे रहते हैं। बाकी आपका अगर आप सिंपल वेबसाइट क्रिएट करते हैं तो एच से भी आपकी क्रिएट होगी, एच आप अगर आप यूज़ करते हैं तो सिंपली वो आपका ज़्यादा सिक्योर रहता है। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा जो प्रोटोकॉल है एफ टी पी यानी कि फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, तो इसका भी नाम ही बता रहा है कि इंटरनेट के ऊपर सिंपली आपकी फाइल्स को आपका ट्रांसफ़र करेगा किसी नेटवर्क में या इंटरनेट में, क्योंकि यहाँ पे जो आपके एफ टी पी है ये सिंपली आपका हैवी फाइल्स के लिए बनाया गया है। यानी कि हैवी फाइल्स मान लीजिए अगर आप कोई इंटायर मूवी आप डाउनलोड कर रहे हैं तो आपने काफ़ी बार देखा होगा उस वेबसाइट के आगे एफ टी पी आपका होता है एच टी टी पी की जगह। तो ये सिंपली आपकी फाइल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल है जो कि हैवी फाइल्स को आपका ट्रांसफ़र करते हैं किसी भी नेटवर्क के अंदर। और ये आपका वेबसाइट को भी अपलोड करते हैं। मान लीजिए आपने कोई वेबसाइट क्रिएट करी तो वेबसाइट आप क्रिएट तो करेंगे अपने सिस्टम पे आपने क्रिएट करी, अब आपको उसको अपलोड करना है किसी सर्वर पे, क्योंकि वेबसाइट आपके सिस्टम पे तो विजिबल नहीं होगी, आपको उसको किसी ऐसे सर्वर पे डालना पड़ेगा जो कि ट्वेंटी फोर सेवन आपका रन करता है। तो यहाँ पे एफ टी पी आपका हैवी फाइल्स को अपलोड करने में सर्वर में भी हेल्प करता है, यानी कि आपके वेब पेज या वेबसाइट को भी अपलोड करने में हेल्प करेगा सर्वर में। तो सिंपल सा है, it is used for exchanging files across internet या world wide web. F T P is used for uploading a web page to a web server, यानी कि वेब सर्वर में एक वेबसाइट या वेब पेज को भी अपलोड करने में ये हेल्प करता है। इसी तरीके से नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पे प्रोटोकॉल है टी सी पी I P, जिसको हमने थोड़ा सा पहले डिस्कस भी किया था, जो कि आपका transmission control protocol and internet protocol होता है। ये इसको एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल भी कहा जाता है क्योंकि ये कम्युनिकेशन में हेल्प करता है। यानी कि जिस तरीके से हम डेटा को रिसीव करते हैं या सेंड करते हैं सर्वर टू क्लाइंट या क्लाइंट टू सर्वर या इंटरनेट के ऊपर, तो ये डेटा को जो आपका टीसीपी है, देखिए इसके दो पार्ट्स हैं, TCP and IP. TCP mainly क्या करता है, जो आपका बड़ा सा डेटा है उसको छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड करता है। मान लीजिए आप कोई इमेज डाउनलोड कर रहे हैं तो उस इमेज को छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड करेगा और हर एक पैकेट को ये सीरियल नंबर यहाँ पे देता है, इस तरीके से नंबर ये देता है हर एक पैकेट को, और इक्वल अमाउंट में डेटा जो है हर पैकेट में ये इंसर्ट करता है। देन आपका जो आईपी है, एक न्यूमेरिक जो आईपी एड्रेस होता है, जो हर एक सिस्टम को आप जैसे आप इंटरनेट से कनेक्ट होते हैं तो एक आईपी एड्रेस मिलता है, तो उस आईपी एड्रेस उस आईपी एड्रेस को हर एक जो पैकेट है उसमें डालने का काम आपका आईपी का है। देन जैसे ही किसी मीडियम से या सिंपली इंटरनेट पे आपका ट्रैवल होके सोर्स टू डेस्टिनेशन पहुंचते हैं तो वापस इन जो आपके पैकेट्स हैं इनको रीअसेंबल करके इसके ओरिजिनल फॉर्म में लाने का काम भी आपका टीसीपी का है। तभी टीसीपी को एक कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल कहा जाता है क्योंकि ये सोर्स से डेस्टिनेशन या डेस्टिनेशन टू सोर्स आपका डेटा को ट्रैवल करवाने में हेल्प करता है छोटे छोटे पैकेट्स के फॉर्म में, एंड आईपी उनमें आईपी एड्रेस डालता है। तो सिंपल सा है, it is a communication protocol on the internet, ये कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है। TCP splits the data into several packets and assigns number to each packet, and IP uses numeric IP address for moving data from source to destination. तो सिंपल सा है कि आपका कम्युनिकेशन प्रोटोकॉल है, टीसीपी स्प्लिट करता है बड़े से डेटा या आपका जो भी आपकी इंफॉर्मेशन है, डेटा है या फाइल्स हैं, उनको छोटे-छोटे पैकेट्स में डिवाइड करता है, देन हर एक पैकेट में नंबरिंग करता है and IP simply IP address डालता है, एंड ट्रेवल होने के बाद रीअसेंबल का काम भी आपका टीसीपी करता है।
तो नेक्स्ट है हमारा टेलनेट या सिंपली जो रिमोट लॉगिन के लिए आपको हेल्प करता है। टेलनेट सिंपली आपका एक रिमोट लॉगिन प्रोटोकॉल है, यानी कि जो रिमोटली अगर कोई कोई सिस्टम है जो कि किसी दूसरी रिमोट एरिया पे है, सिंपली आपका तो किसी दूसरी जियोग्राफिकल एरिया पे फिजिकली आपके सामने अवेलेबल नहीं है, तो उसको उसके साथ अगर आपने कम्युनिकेट करना है या उस, उसमें आपने काम करना है तो सिंपली हम टेलनेट प्रोटोकॉल को यूज़ करते हैं। और एक बार जैसे आपका टेलनेट प्रोटोकॉल कनेक्ट हो जाता है, कनेक्शन को इस्टेब्लिश करता है आपके कंप्यूटर और जो डेस्टिनेशन पे कंप्यूटर है उसके बीच, देन सिंपली आप यहीं बैठे बैठे एज ए वर्चुअल या रिमोट कंप्यूटर दूसरे सिस्टम को आप कंट्रोल कर सकते हैं। तो सिंपली इसका यही काम है, रिमोटली आपका दूसरे सिस्टम के साथ कम्युनिकेट करना या उस पर काम करना। तो Telnet is a protocol used for creating a connection with a remote computer. Once our Telnet client establish a connection to the remote host, Telnet client becomes a virtual terminal, allowing us to communicate, uh, communicate with the remote host from our computer. यानी कि रिमोटली कोई दूसरा आपका होस्ट है या सिंपली कंप्यूटर है, एक बार अगर आपका जो टेलनेट है उसके साथ कनेक्शन इस्टेब्लिश करता है, देन हम यहीं बैठे बैठे आपका उसको रिमोटली एक्सेस कर सकते हैं या उसके साथ हम कम्युनिकेट कर सकते हैं। तो ये तो हमारे कुछ यहाँ पे प्रोटोकॉल है। कुछ और प्रोटोकॉल हमारे हैं जैसे पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल है या एस एम टी पी है, सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है, तो उनको भी हम डिस्कस करेंगे। उससे पहले आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो हमारे जो बचे हुए यहाँ पे प्रोटोकॉल्स हैं या नेटवर्क प्रोटोकॉल्स हैं उनको हम डिस्कस करते हैं। जो हमारा प्रोटोकॉल है उसको हम डिस्कस करते हैं और जो नेक्स्ट प्रोटोकॉल है वो है पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल या पर ट्रिपल पी प्रोटोकॉल। अब देखिए ये प्रोटोकॉल सिंपली जब भी हम डायल अप कनेक्शन की मदद से इंटरनेट के साथ कनेक्ट होते हैं तो इनके ड्राइवर्स को हमको इंस्टॉल करना पड़ता है और ये सारा काम जो होता है, जो कम्युनिकेशन का जो काम है, ये एक मॉडम के थ्रू हम लोग करते हैं। जो पॉइंट टू पॉइंट प्रोटोकॉल है ये सिंपली आपके जो डेटा पैकेट्स होते हैं उनको फ्रेम्स में यहाँ पे डालता है, यानी कि उनको इनकैप्सुलेट करता है आपका फ्रेम्स में, और यही आपका चेक करता है कि सेंडर और रिसीवर के बीच जो आपका डेटा जा रहा है फ्रेम्स के फॉर्म में जाएगा और आपका किस तरीके से फ्रेम वहाँ पे ट्रैवल होने वाले हैं। तो पॉइंट टू पॉइंट सिंपली आपके ड्राइवर्स होते हैं जो सिंपली डायल अप कनेक्शन के अंदर हमको हेल्प करते हैं इंटरनेट के साथ कनेक्ट होने के लिए। तो इसकी डेफिनेशन भी सिंपल सी है, point to point is used या simply point to point protocol, इसको मैं चलिए यहाँ पे लिख देता हूँ। Point to point protocol is used to connect telephone dial up lines to internet, यानी कि टेलीफोन डायल अप लाइंस को इंटरनेट से कनेक्ट करने में हेल्प करता है। The communication takes place through a high speed modem, जो कि सिंपली आपको पता है टेलीफोन लाइंस में ही आपका कन्वर्जन का काम करता है। The user needs to install triple P या point to point drivers at the time creating a dial up connection. Dial up connection create करने के लिए, इंटरनेट से कनेक्ट होने के लिए सिंपली हमको ट्रिपल पी ड्राइवर्स जो है इनको इंस्टॉल करना पड़ता है। ऐसी नेक्स्ट हमारा जो यहाँ पे प्रोटोकॉल है वो एस एम टी पी या सिंपल मेल ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल। देखिए नाम ही इसका बता रहा है कि ये ईमेल एड्रेस, ये ईमेल जो इलेक्ट्रॉनिक मेल है उनको इंटरनेट पे ट्रांसफ़र करने में हमारी हेल्प करता है। और मेनली जो आपके यहाँ पे एस एम टी पी है।
ये मेनली आपके जो मैसेज हैं उनको स्टोर एंड सेंड करने में हमारी हेल्प करता है, यानी कि मैसेज को सेंड अगर हमने करना होता है तब हम S M T S M T P को यूज़ करते हैं। इसके अलावा एक और हमारा यहाँ पे होता है जो इसी के साथ यूज़ होता है, जो कि आपका होता है पी ओ पी, जिसको सिंपली हम बोलते हैं post office protocol, post office protocol. और इसका लेटेस्ट वर्जन जो है प्रोटोकॉल, इसका जो लेटेस्ट वर्जन है वो है थ्री, आपने शायद सुना भी हो, पी ओ पी थ्री से इसको जाना जाता है। अब देखिए दोनों में डिफरेंस ये है कि ये तो आपका जो इलेक्ट्रॉनिक मेल है उसको सेंड करने में हेल्प करता है, लेकिन जो पी ओ पी है ये मैसेज को रिसीव करता है जो आपका मेल सर्वर है वहाँ से, और ये होल्ड करके रखता है, स्टोर करके रखता है जो आपके नए ईमेल, जो आपके नए जो है इलेक्ट्रॉनिक मेल्स आते हैं। तो सिंपल सा है, it is use to send electronic mail over the internet, internet के ऊपर इलेक्ट्रॉनिक मेल को सेंड करने में हेल्प करता है। It is based on email addresses, तो ये तो नॉर्मल आपका चीज़ है कि ईमेल के लिए ईमेल एड्रेसेज ही यूज़ करेगा। ईमेल क्लाइंट लाइक आउटलुक, जैसे आउटलुक आपका एक ईमेल क्लाउंट, ईमेल क्लाइंट है, uses S M T P to send message to mail server. Mail server जो होता है वहाँ पे अगर मैसेज सेंड करना है, फॉरवर्ड एंड सेंड हमने करना है, तो सिंपली जो आपके जितने भी यहाँ पे क्लाइंट हैं या सॉफ्टवेयर्स हैं ये सिंपली एस एम टी पी या सिंपल मेल ट्रांसफ़र को यूज़ करते हैं। एंड पी ओ पी आपका क्या है, जो सिंपली आपका रिसीव करता है न्यू ईमेल्स को। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी पूरा होता है प्रोटोकॉल्स का। आप स्क्रीनशॉट इसका ले सकते हैं नोट्स के लिए। तो आई होप आपने इसका स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। तो इसी के साथ हमारा ये टॉपिक भी पूरा होता है और एक वीडियो और ये वीडियो भी हमारी ख़त्म होती है, वीडियो नंबर 41। तो मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो में, वीडियो नंबर 42।